नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nikanj pareek और आप देख रहे हैं आपका चैनल Interior Dost। इस चैनल में हम building material, home improvement, furniture, interior decoration से रिलेटेड वीडियोस लाते रहते हैं। अगर आपको इन टॉपिक्स में इंटरेस्ट हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बारे में भी सोच सकते हैं और जब आप ये वीडियो देख लें और आपको लगे कि ये वीडियो किसी के काम का हो सकता है तो आप उनसे शेयर कर सकते हैं। आपके मन में कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट में पूछ भी सकते हैं या मुझे इंस्टाग्राम पे nikanj pareek के नाम से और Interior Dost ऑफिशियल के नाम से इंस्टाग्राम पेज है, उस पर भी फॉलो कर सकते हैं, उसमें डीएम कर सकते हैं। सारे सवालों के जवाब फ्री में दिए जाएंगे। तो आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं पॉलिश, लकड़ी के ऊपर जो पॉलिश होती है उसके बारे में कुछ आ, बात करते हैं आपसे, ताकि आपको इसके बारे में डिसीजन लेने में या इसके बारे में थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी आइडिया हो सकती है। आप लोगों में से किसी के पास मेरे से ज़्यादा इंफॉर्मेशन हो तो नीचे कमेंट में बेधड़क लिखिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को और पता चले, मुझे भी और ज़्यादा पता चल सके। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जो पॉलिश होती है लकड़ी में, वो दो तरीके की पॉलिश होती है। एक पॉलिश होती है जो लकड़ी के सरफेस के ऊपर एक कोट क्रिएट कर देती है, और दूसरे तरीके की पॉलिश जो होती है वो लकड़ी में पेनिट्रेट करके अंदर चली जाती है और ऊपर से जो वुड होती है या जो बोर्ड होता है या veneer होता है उसमें एक नया फिनिश क्रिएट कर देती है और उसको प्रोटेक्ट करती है। प्रोटेक्ट करती है, उससे बात पता चली कि जो पॉलिश होती है वो नॉर्मली दो कारणों से की जाती है। एक, जो लकड़ी का Furniture या जो भी पार्ट है, दरवाजा है, कुछ भी चीज़ है, या आपने वॉल पे पैनलिंग कराई है, कोई भी आइटम हो, उसको जो एनवायरमेंटल अटैक या जो कोई भी फंगस या जो टर्माइट बोरर वगैरह है, इन सबसे से उन, उसको सुरक्षित करने के लिए पॉलिश की जाती है। और दूसरा, उसका जो लुक और फिनिश इंप्रूव करने के लिए की जाती है, ताकि उसको मेंटेन करना आसान हो, दिखने में सुंदर लगे, चमकदार सा लगे, ऐसे बोरिंग सा डल सा ना हो। और अगर आपने लकड़ी को ऐसे ही बिना ट्रीटमेंट किए, बिना किसी पॉलिश के अगर आपने उस लकड़ी को छोड़ दिया तो उसकी एजिंग जल्दी होगी, वो थोड़ी पुरानी जल्दी दिखने लग जाएगी, थोड़ी सी डल और फिनिश जो उसकी खराब जल्दी हो जाएगी, उसमें कीड़े फंगस वगैरह जल्दी लगेंगे और वो जल्दी खराब होने की उसमें संभावना रहती है। अब इसमें पॉलिश में भी जो पार्ट है, दो तरीके की पॉलिश होती है। एक जो सिंथेटिक कंपनीज बना करके देती है, अलग अलग ब्रांड की पॉलिशिंग केमिकल्स आते हैं, उससे पॉलिश किया जाता है, और एक natural polish से भी, नेचुरल प्रोडक्ट से भी पॉलिश किया जाता है। नेचुरल प्रोडक्ट के बारे में लास्ट में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं जो पॉपुलर है, जो आराम से फटाफट हो जाती है, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, और जो जो केमिकल्स या जो मटेरियल है जिससे पॉलिश किया जाता है वो तैयार मिल जाता है। तो सबसे पहले टॉप पे एक नंबर पे आता है Melamine Polish. ये Melamine Polish बहुत ही बढ़िया पॉलिश होती है और इंडोर के लिए यूजफुल है, आउटडोर में ज़्यादा सूट नहीं करती है। बहुत कोई छाया वाली जगह हो वहाँ पे आप कर दें तो अच्छी बात है। इसमें क्या होता है, लकड़ी को जो पॉलिश का जो बेसिक फॉर्मेट है ना वो सारी चीज़ों में एक ही लागू होता है। सबसे पहले लकड़ी को रिपेयर किया जाता है, कोई भी डिफेक्ट वगैरह उसको फिलिंग वगैरह करके उसमें रिपेयरिंग एजेंट्स आते हैं, उसके बारे में अगर आप कमेंट करेंगे तो उसका एक अलग से वीडियो बनाएंगे कि लकड़ी में कोई डैमेज हो, कोई क्रैक हो या कोई गांठ आ जाए तो उसको कैसे रिपेयर करते हैं, उसके बारे में एक अलग से वीडियो बनाएंगे। तो उसको पहले फिनिश करते हैं, फिनिश करके उसको रेजमार लगा करके उसमें से जो ऊपर से जो डर्ट या कोई ऑयल या कोई भी चीज़ ऐसी फॉरेन पार्टिकल उसको रिमूव किया जाता है। फिर और ज़्यादा उसको रेजमार लगा करके उसको एक स्मूथ फिनिश दिया जाता है। फिर पहला जो आइटम होता है जो सबसे पहले लकड़ी में लगता है वो एक सीलर लगता है, ताकि लकड़ी सील हो जाए, ताकि वो जो पॉलिश लगाए वो उसका रिजल्ट जल्दी से जल्दी आए। तो सीलर लगा करके फिर ऊपर से पॉलिश लगाई जाती है और पॉलिश मल्टीपल टाइम लगाई जाती है ताकि ज़्यादा अच्छे से अच्छा फिनिश उस, उसमें से प्राप्त किया जा सके और एक अच्छा सस्टेनेबल काफ़ी सालों तक चले ऐसी पॉलिश उस Furniture पे उस आइटम पे क्रिएट हो सके। तो जैसे Melamine Polish भी होती है, Melamine के जो बॉक्सेस आते हैं अलग अलग कंपनी की Melamine पॉलिशेस आती है, उसमें हार्डनर्स आते हैं और उसमें Melamine लगा करके बार बार मल्टीपल टाइम पानी से रेजमार लगा करके मल्टीपल लेयर लगाया जाता है। ये बहुत प्यारा और अच्छी पॉलिश है और बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी है, नॉर्मली ज़्यादातर यही होती है। फिर इसे एक स्टेप नीचे आ जाते हैं जिसको बोलते हैं Lacquer Polish. Lacquer Polish में भी फॉर्मेट यही रहता है, पहले लकड़ी को रेजमार से साफ किया जाता है, फिर लेवल किया जाता है, कोई डिफेक्ट वगैरह तो उसको रिपेयर करना है, फिर सीलर लगा करके ऊपर से एक Lacquer का लेयर लगाया जाता है। Lacquer के मल्टीपल लेयर भी लगाए जा सकते हैं ताकि एक चमक, Lacquer मतलब एक चमक क्रिएट करनी होती है पॉलिश में। तो अगर मान लीजिए नेचुरल सा शेड देना हो, जो लकड़ी का ओरिजिनल शेड है वही मेंटेन करना हो, तो ज़्यादातर केस में Lacquer Polish की जाती है। फिर आज की तारीख में जो सबसे ज़्यादा फेमस है वो है Pu Polish, पॉलीयूरेथेन का जो कोट होता है वो, उसमें जो है लकड़ी का जो ओरिजिनल ओरिजिनल रूप जो होता है वो थोड़ा कम हो जाता है, बट डेफिनेटली जो पॉलिश होती है वो बहुत मजबूत है। इसमें आजकल बहुत बड़ी बड़ी जो कंपनीज है उनकी एक्सटीरियर ग्रेड की पॉलिश भी आती है। तो अगर आप Pu Polish अगर आप किसी लकड़ी में कर देते हैं और खुले में भी अगर आप उसको रख देते हैं तो वो Furniture काफ़ी टाइम तक सुरक्षित रहता है और Pu Polish भी काफ़ी समय तक चलती है। फॉर्मेट वही है, वापस पहले लकड़ी को रिपेयर करना है, फिर साफ करना है, रेजमार लगाना है, सीलर लगाना और फिर मल्टीपल लेयर ऑफ पीयू लगा करके उसको फिनिश करना है, ताकि बिल्कुल स्मूथ जो Pu Polish करने वाले जो लोग होते हैं वो बहुत सारे लेयर्स लगाते हैं पीयू के, ताकि उसका एक बहुत ही स्मूथ और बड़ा शानदार सा शाइनी सा एकदम यूनिफॉर्म सा एक सरफेस क्रिएट हो सके। आजकल किचन कैबिनेट्स में भी Pu Polish काफ़ी ज़्यादा होने लग गई है, बहुत पसंद की जाती है। फिर एक पॉलिश आती है Polyster Polish. Polyster Polish में वही लकड़ी को पहले रिपेयर करते हैं, रिपेयर करके सबसे पहला जो कोट होता है वो इपॉक्सी का कोट होता है Polyster Polish में। इपॉक्सी का कोट करके फिर ऊपर से पॉलिस्टर लगाया जाता है, तो एक पॉलिस्टर का लेयर चढ़ जाता है और लकड़ी की फिनिश बहुत शानदार सी अच्छी सी आ जाती है, मतलब मजेदार सी। तो ये मेजर मेजर एक varnish Polish भी होती है, वार्निश से भी पॉलिश किया जाता है, सेम वही प्रोसेस है।
जो मैंने <laughs> बार बार मैं बोल चुका हूँ आपको। अब बात करते हैं नेचुरल प्रोडक्ट जिनसे हम लकड़ी पे पॉलिश पहले किया करते थे या अभी भी की जा सकती है, और वो चाहे तो ऐसे मान सकते हैं कि उसके जो कॉस्ट भी होती है ना, रॉ मटेरियल कॉस्ट, वो इतनी ज़्यादा महंगी नहीं पड़ती। डेफिनेटली लेबर चार्जेस जो है, मजदूरी जो है, क्योंकि इसमें मेहनत काफ़ी करनी पड़ती है, काफ़ी बार मल्टीपल टाइम तक और बहुत ध्यान रख के इसको बनाना पड़ता है, करना पड़ता है, इसलिए थोड़ी सी पॉलिश का कॉस्ट आता है। और आजकल स्प्रे से, मशीन से जो है ना, कंप्रेसर की जो एयर प्रेशर से भी पॉलिश की जाने लगी, उससे और ज़्यादा इंप्रूवमेंट आ गया पॉलिश में। पहले मैनुअली ब्रश से या हाथ के गद्दी बना करके, मतलब सॉफ्ट से कपड़े से की जाती थी, अब प्रेशर पंप से की जाती है, तो उससे जो पॉलिश की लुक, फिनिश और एंड रिजल्ट है वो बहुत अच्छा आने लग गया मशीन पॉलिश की वजह से। तो जो natural polish है उसके बारे में बात करते हैं। natural polish में जो सबसे बेसिक जो है उसको कहते हैं Lac Dana. Lac Dana को स्पिरिट में भिजा देते हैं, लाखदाने को क्रश करके, और छोटे छोटे दाने आते हैं, वो मैं फोटो अगर डाल दूंगा स्क्रीन पे तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा। उसको स्पिरिट में भिजाते हैं, थोड़े दिन में वो डाइल्यूट होकर के स्पिरिट के साथ मर्ज हो जाता है। और ये जो डाइल्यूटेड जो Lac Dana होता है, इसमें जो पहला लेयर होता है वो थोड़ा और ज़्यादा स्पिरिट ऐड करके पतला लेयर, उसको लकड़ी को फिनिश करके रेजमार वगैरह लगा के साफ करके पहला लेयर थिन लगाया जाता है। फिर ग्रेजुअली उसकी जो है डेंसिटी बढ़ा बढ़ा करके मल्टीपल लेयर लगाते हैं। एक लेयर लगाया, फिर रेजमार से साफ़ किया, फिर दूसरा लेयर लगाया, फिर रेजमार से साफ़ किया, फिर तीसरा लेयर लगाया, फिर रेजमार से साफ़ किया, ऐसे करके मल्टीपल सात से आठ लेयर, दस लेयर तक जो पॉलिश के जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो लगा करके एक बहुत शानदार शानदार Lac Dana की पॉलिश क्रिएट करते हैं। इसी से एक अलग जो Lac Dana से ही बनता है Lac, वैसे आपको सरप्राइजिंगली आपको पता चलेगा कि ये Lac बनता किससे, तो ये एक कीड़ा होता है, उसका वेस्ट है ये, जो कीड़ा जो वेस्ट छोड़ता है पेड़ों में, पौधों में, तो वो इकट्ठा करके Lac Dana बनाया जाता है। Lac Dana से ही एक और आइटम बनता है जिसे Chapda कहते हैं या Shellac बोल सकते हैं। इसमें वाइट Shellac भी बनता है और थोड़ा सा ब्राउनिश टोन में Shellac बनता है। तो अगर आपको ब्राउन या महागुनी टाइप की पॉलिश करनी हो तो ब्राउन Shellac से लगाएंगे, और अगर आपको लकड़ी का कोई वाइट टाइप की, वाइट सिडार या इस तरीके की कोई लकड़ी है तो उसमें आप वाइट Shellac को वही स्पिरिट में भिजा करके उसको डाइल्यूट करके उसके थिन लेयर फिर ग्रेजुअली मल्टीपल लेयर लगा करके पॉलिश करते हैं। ये एक दूसरा तरीका। एक इसमें ना जो natural polish करने के बाद उसमें थोड़ी चमक लानी हो तो एक सुंदर रस करके एक मिनरल आता है, वो भी आप ऐड कर सकते हैं उसी के साथ। वाइल पॉलिशिंग, पॉलिश करते समय जो आखिरी आखिरी के चार पांच हाथ है उसमें आप सुंदर रस मर्ज करके लगा सकते हैं, या आपने पॉलिश कर लिया और लास्ट में आप एक दो कोट सुंदर रस का भी कर सकते हैं। ये भी एक बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है जिससे पॉलिश करने पर प्रोडक्ट में चमक आ जाती है। तो ये था एक छोटा सा वीडियो, एक मतलब क्या बोलते हैं, समरी है अलग अलग तरीके की जो wooden polish होती है वो कैसे कैसे पॉलिश की जाती है। और इसके बारे में अगर आप और कुछ जानना चाहें तो नीचे कमेंट में लिखिएगा, तो फिर उस हिसाब से आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से और कोई दूसरा वीडियो बनाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ये वीडियो आप अपने जान पहचान वालों से उनसे शेयर कीजिएगा जिनको इसकी ज़रूरत हो सकती है। और बाकी सारी चीज़ें सब ठीक है। पॉलिश कोई भी करा सकते हैं, बहुत महंगी पॉलिश करा सकते हैं, Pu Polish करा सकते हैं या सिंपल Lac Dana से भी पॉलिश करा सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपका जो शरीर है जिसमें आपको जीवन भर रहना है उसको आप ध्यान रखिए, उसका ढंग का खाना खाइए, एक्सरसाइज कीजिए, पैदल चलिए, बच्चों के साथ खेलिए, स्वस्थ रहिए। नमस्कार, जय हिंद।